हेलो बच्चों, let's read this question. The question says treatment of AIDS with. ठीक है, तो बेसिकली अगर हम देखें तो एड्स को हम सिर्फ प्रिवेंट कर सकते हैं, हम इसको क्योर नहीं कर सकते हैं। एक एड्स एक ऐसी डिजीज़ है जो कि क्योरेबल नहीं है। ठीक है, सो अगर हम लिखें एड्स के लिए तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि not curable, not curable, only prevented. ठीक है, खाली प्रिवेंट कर सकते हैं हम, क्योर नहीं कर सकते हैं। अब एड्स की अगर मैं बात करूँ तो एड्स होता कैसे है? वायरस से होता है। एड्स वायरस से होता है और ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस से होने वाली डिजीज़ है ये। ठीक है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस जो है ये एक टाइप का रेट्रोवायरस है, रेट्रोवायरस है। ठीक है, अब ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट गिवन है एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स। अब जब ये डिजीज़ वायरस से हो रही है तो एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स इस पे वर्क नहीं करेंगी। ठीक है, सो कम्प्लीटली इफेक्टिव भी नहीं होगा, ये इनकरेक्ट चला जाता है। Then antiviral drugs are completely effective. अभी अभी हमने क्या कहा कि ये कम्प्लीटली क्योरेबल नहीं है, खाली प्रिवेंट कर सकते हैं हम इसको। ठीक है, सो ये भी क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। देन गिवन है एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स। अब क्योंकि ये रेट्रोवायरस से हो रहा है तो हम क्या यूज़ करते हैं इसमें, anti retroviral drugs drugs use करते हैं जो कि सिर्फ पार्शियली इफेक्टिव है, यानी सिर्फ और सिर्फ प्रिवेंशन कर सकती है, क्योर नहीं कर सकती है। ठीक है, प्रिवेंशन कर सकती है, क्योर नहीं कर सकती है। सो, ये ऑप्शन करेक्ट चला जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट चला जाएगा हमारा। देन डी गिवन है sedative and are only partially effective. तो सिडेटिव भी इसमें वर्क नहीं करता और पार्शियली इफेक्टिव भी इनकरेक्ट हो जाएगा। ठीक है, हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है और करेक्ट ऑप्शन चला जाएगा ऑप्शन सी। इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 140 पे मिलेगी। आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।